So hello everyone, I am Gandharvats, welcome back to my channel Rankers Bseb. तो आज के इस वीडियो में अपन लोग कर, कवर करने वाले हैं टेंथ के बिहार बोर्ड के लिए मैथ का वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, वो भी फुल एक्सप्लेन के साथ। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, और कोई चीज़ का वीडियो चाहिए टेंथ के तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं जरूर बनाऊंगा, और आपके प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे बहुत सारे वीडियो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फर्स्ट वीडियो हम लोग लेते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, यदि अल्फा बीटा, अल्फा और बीटा क्या है, ये जो समीकरण है आपका x square plus two x plus three का मूल है। तो आप लोग जानते होंगे ये द्विघात समीकरण का क्वेश्चन है। और वन बाय अल्फा हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है one by alpha plus one by, हमें निकालना है one by alpha plus one by beta. तो one by alpha plus one by beta निकालना है, तो वन बाय अल्फा इसका हम लोग ले लेंगे लॉस, तो ये हो जाएगा नीचे में हो जाएगा alpha into beta, alpha into beta, यहाँ ऊपर में हो जाएगा आपके अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा का आप सूत्र जान रहे हैं, मूलों का योग होता है अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा प्लस बीटा बराबर minus B by alpha into beta बराबर सी बाय। तो ये हो जाएंगे आपके अल्फा, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बाय, तो माइनस बी, तो माइनस से हो जाएंगे यहाँ टू एक्स, तो माइनस टू बटे और alpha into beta C by A होता तो सी हो जाएगा थ्री, तो माइनस टू बाई थ्री, तो माइनस टू बाई थ्री आप किस में है देख लीजिए आप, माइनस टू बाई थ्री आपका बी ऑप्शन क्या है, करेक्ट है, B option minus two by three. तो आते हैं फिर, कैसा लगा क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसा ये सेशन लग रहा है आपको। आते हैं फिर हम लोग सेकंड क्वेश्चन पे। द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का शून्यक, शून्यक मतलब होता है एक्स का मान, एक्स का मान निकाल दीजिए आप। तो एक्स का मान कैसे निकालेंगे हम लोग, तो चलिए देख लेते हैं हम लोग। द्विघात एक्स स्क्वायर शून्यक मतलब बराबर शून्य कर दीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस क्या थ्री बराबर क्या है, बराबर जीरो है। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो एक्स, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, प्लस माइनस, प्लस माइनस क्या हो जाएगा, रूट आपका प्लस माइनस रूट थ्री हो जाएगा। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन सही आपका करेक्ट है। आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, बी वाला ऑप्शन आपका क्या है, आपका यहाँ बी ऑप्शन करेक्ट है, minus three minus root three plus root three, समझ रहे हैं। अच्छा अब आते हैं हम लोग थर्ड नंबर क्वेश्चन पे। तो अब हम लोग कहाँ पे आ रहे हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन पे। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, देखिए वृत्ताकार पथ पर तीन धावक एक ही स्थान से, मतलब एक वृत्ताकार पथ है, जैसे कि ये आपका वृत्ताकार पथ हो गया, तो यहाँ तीन धावक एक ही स्थान से, मतलब यहीं से दौड़ रहे हैं तीन धावक, एक ही स्थान से तीन धावक दौड़ना प्रारंभ करते हैं, दौड़ना को दौड़ रहे हैं शुरू करते हैं। तो एक चक्कर लगाने में क्रमशः तीन घंटे, चार घंटे और आठ घंटे लगते हैं। एक चक्कर लगाने में एक धावक को तीन घंटे, एक धावक को लगते हैं चार घंटे, एक धावक को लगते हैं आठ घंटे समय लगता है। तो तीनों को प्रस्थान, तीनों को क्या निकालना है, प्रस्थान बिंदु। जब तीनों को निकालना है, मान के चलिए हम तीनों यहाँ मिल रहा है मान लिए, तो कैसे निकालेंगे इसका, तो देखिए इसका निकालने का नियम होता है, नियम क्या होता है इसका निकालने का, तो तीनों का क्या कीजिए, ये जो आपके हैं ये तीन घंटे, चार घंटे और आठ घंटे, ये इनका आप ले लीजिए एलसीएम। जैसा भी जब भी ऐसा क्वेश्चन आया इनका एलसीएम ले लीजिए। तो हम क्या ले लेंगे, एलसीएम मतलब लो सौ, तो तीन कोमा चार कोमा आठ का ले लेंगे, तो लो सौ ले लेंगे, लो सौ ले लेंगे हम लोग, लो सौ मतलब रूट नहीं है, ये लो सौ है, आप लोग देख सकते हैं लॉसो ले लेना, तो लॉसो ये किससे लगेगा, तो ये लगेगा आपका चार से, चार से आपका यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा आपका चार से ऐसे होगा, ये चार से हो जाएगा आपका तीन, तीन का ये तीन रहेगा, नहीं लगेगा इसमें, और ये लग जाएगा एक, ये हो जाएगा आपका चार दूनो आठ, तो चा-, तीन दूनो छः चौके चौबीस, आपका क्या हो जाएगा चौबीस, जो ले से लोसो का आंसर आता है वही हो जाएंगे, तो ये हो जाएगा चौबीस, आपका क्या है चौबीस आंसर करेक्ट है। अब आते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन पे, देखिए दो तीन जीरो तीन दो छः का बहुलक ज्ञात कीजिए, मतलब दो कोमा तीन कोमा जीरो कोमा तीन कोमा दो कोमा छः का बहुलक। तो बहुलक वो चीज़ है, बहुलक क्या है, जो सबसे ज़्यादा बार आता है, बहुलक मतलब जो सबसे ज़्यादा बार आता है। इसमें देखिए दो भी ज़्यादा बार आया है, तीन बार, तीन भी दो बार आया है, दो भी दो बार आया, तो ये आपका क्वेश्चन इनकरेक्ट है, मतलब इनका आंसर नहीं होगा, ये आपका इनकरेक्ट है। उसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, दो समकोणीय त्रिभुजों के त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है, किसने कहा? ये आपको याद करना पड़ जाएगा, ये थेल्स ने कहा। ये किसने कहा? थेल्स। थेल्स क्या बोले? त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है, ये थेल्स ने बोले। तो आते हैं फिर हम लोग कितना सिक्स नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, तो पूरा वीडियो को अंत एंड तक देखिए। तो देखिए बिंदु क्या है, बिंदु चार इतना और चार कोमा माइनस चार कोमा पाँच और छः कोमा पाँच मिलाने वाले रेखा का मध्य बिंदु। मध्य बिंदु मतलब होता है ये इसका प्लस इसका, चार प्लस छः इसका एक्स इसका एक्स को जोड़ के बटा दो, इसका एक्स प्लस इसका, इसका वाई प्लस इसका वाई, मतलब चार प्लस छः बटे दो, ये आपके कितना आ गए, चार प्लस छः बटे दो बराबर छः चार दस बटे दो बराबर फाइव आ गए। और ये आपके एक ले लेते हैं इसका, आपके five plus five, five plus five by two, ये आपके आ गए कितने फाइव, तो आ गए आपके answer five comma five, five comma five मतलब बी ऑप्शन आपका करेक्ट है। फाइव कॉमा फाइव जो है आपका बी, बी ऑप्शन क्या है आपका करेक्ट है। आते हैं फिर थर्ड नंबर क्वेश्चन पे, इस सेवन्थ नंबर क्वेश्चन पे, यदि किसी वृत्त की त्रिज्या आधी कर दी जाए, यदि किसी वृत्त की त्रिज्या आधी कर दी जाए तो पुराने तथा नए वृत्तों की परिधियों का अनुपात क्या होगा। ये आपका याद करने वाला क्वेश्चन है, नहीं तो बड़े में बनते हैं, आप याद कर लीजिए, क्वेश्चन सेम आते हैं बोर्ड में भी, टू पॉइंट वन आपका याद कर लीजिए, दो अनुपात एक। उसके बाद आते हैं फिर किसी घटना की प्रायिकता नहीं होती है माइनस वन, मतलब प्रायिकता माइनस में नहीं होती है, प्रायिकता कभी भी माइनस में नहीं होगा, तो ऑप्शन आपका ये डी करेक्ट है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपको मिलते रहेंगे। आते हैं फिर हम लोग नाइन नंबर क्वेश्चन पे, तो देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन पे टेन टेन क्वेश्चन रहेंगे आपके। आते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पे, यदि रूट रूट टू, यदि क्या है रूट टू कोस थीटा बराबर वन, तो थीटा का मान क्या होगा। ये सब सारे क्वेश्चन बहुत बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, तो आप देख लीजिए आपके थीटा का मान क्या हो जाएगा। यहाँ पे है रूट टू, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, कोस थीटा बराबर आपके हो जाएंगे यहाँ पे कोस थीटा बराबर वन, ये आ जाएंगे, ये रूट टू किया इस तरफ आ जाएंगे, वन बटे या आ जाएगा वन बटे रूट टू। तो आपका मान याद नहीं किए हैं तो वीडियो बना हुआ है, वहाँ से ट्रिक भी है, वहाँ से जाकर मान याद कर सकते हो। तो वन बाई रूट टू कितना होता है, फोर्टी फाइव का मान, फोर्टी फाइव डिग्री मतलब साइन पैंतालीस डिग्री मतलब कोस पैंतालीस डिग्री, तो कोस पैंतालीस डिग्री मतलब आपका ऑप्शन नंबर कितना, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे, दस नंबर वाली क्वेश्चन जो है ये लास्ट क्वेश्चन है और अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें हमने लिया था, कवर किया था। तो लास्ट क्वेश्चन देखिए, one plus cot square, one plus cot square A but one plus tan square A, तो क्या होगा, one plus cot square theta. तो जानते हैं आप one plus cot square theta बराबर होता है आपका, इधर one plus cot square theta बराबर हो गया आपका सेक स्क्वायर थीटा, ऊपर में क्या हो जाएगा आपका सेक स्क्वायर थीटा, और वन पट one plus tan square theta, one plus tan square theta बराबर क्या होता है आपका, आप जान रहे हैं वन प्लस नहीं, one plus cot square, sorry sorry one plus cot square theta बराबर आपके हो रहे हैं यहाँ पे one plus cot square theta बराबर आपके हो रहे हैं यहाँ पे सेक स्क्वायर थीटा ना, कॉट सेक, हाँ one plus cot square theta बराबर आपके हो रहे हैं सेक, सेक स्क्वायर थीटा, और ये आपके हो रहे हैं one plus tan square theta बराबर आपके क्या हो रहे हैं, आपके हो रहे हैं यहाँ पे one plus tan square theta बराबर सेक, सेक स्क्वायर थीटा, ये हो गया वन प्लस कॉट, आपका one plus tan theta, one plus tan square theta बराबर होता है आपके ये, मतलब आपका ऑप्शन ये समझिए ना, ऑप्शन आपका ये जो है करेक्ट है, ये सी, सी करेक्ट है। तो इसका एक्सप्लेन अगले वीडियो में कर देंगे हम लोग, ये होमवर्क क्वेश्चन में रख लीजिएगा आप लोग, और अभी एक्सप्लेन नहीं हो रहा है तो अगले वीडियो में हम लोग कर लेंगे। तो आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तो वीडियो कैसा लगा ये बताइए हमें कमेंट सेक्शन में, और कैसा लगा ये बताइए ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में। आज के लिए इतना है।